सड़क हाद से मिवग की मोत के बाद आकरशित ग्रामी ने किया सड़क जाम लगबग साथ घंटे तक रहा सड़क जाम घटना स्था पर पहुची जारखन के उत्पाद वो मद निसेद मंत्री बेवी देवी घंटों की जड़ो जहत के बाद हुई ट्रांस्पोर्टर वो परजिनों के साथ सफल वारता दुगदा थाना छेटर के हीरग रोड इस्थित इंडियान ओयल पेट्रोल पंप के समीब एक सड़क हाद से मिवग की मोत से सरको घंटों तक आकुषित गामियों ने जाम कर रखा था जहां घटना इस्थापर राजि के मद निसेद मंत्री बेवी देवी वकारों एस्पी आलोग पेदर सी सफल बारता में अहम भूमी का निभाने वाले चंद पर थाना प्रभारी राजेश रंचन जुग्दा थाना प्रभारी अंकिंत पांडे पहुँच कर गाड़ी मालिक और ट्रांस्पोर्टर के साथ परिजिनों की उचित मौपजा को लेकर सफल बारता किया गया जिसे संतुष्ठो का परिजिनों ने साथ घंटे के पस्चाथ रातरी लगवक साले आठ बजे जाम को हटा लिया इस मौके पर आज सुने तरी जसोदा देवी मुख्या पत्मिदी मंटु महथा समेथ दजनों पत्मिदी मुझूद थे बकारो से राकेश कुमार सिंग की रिपोर्ट बाबा एक सलक एक्षिन में एक की मोथ हो गये थी जिसके करन सलक जाम किया गया था तो क्या बारता हुआ देखिये मेरे छेतर में रुमा पंचायत के अंतरगत अंतरगत यहां पे एक ट्रक जो खास महल से एंपियल जा रहे थी इसी बीच में एलो से आ रहे थे एक नजुअक जो निस वर्स के था उसके चपेट में आने के बाद उनकी मोथ हो गया उनके साथ उनके दो सिष्टर भी थी जिसमें से एक भायल है वो बीजिये चुमें और उसके बाद यहां पे रोट जाम किया गया रोट जाम होने के बाद हमारे अस्थानिये हमारे डूमरी की बिधाक सहमंत्री धारकन सरकार के अध्यक्षता में और हमारे आरची अधीचक बुकारो एस्डियो बेर्मो और हम लोग सभी जनपरतिनीजी के बीच में एक वारता हुई जिस वारता में एक सफर वारता के साथ जो इस जो आशित के लोगों को ट्रांस्पोर्ट के द्वारा चार लाख रुपईया सियो के द्वारा जो सरकारी जो होता है उससे एक लाख रुपईया और वीडियो के द्वारा दस जार रुपईया मंतरी हमारे मंतरी जो हैं बेभी देभी उनके दुवारा पयला पचास जाग पया हमरे दुवारा दस जाग रूपिया यह जाम गया और लोग अपने अपर समें है जा रहे हैं यह दूख की घड़ी इस दुख को जहलना उस परिवार को मैं मातारानी के चल रहा है मैं उनसे सांती प्रिये करता हूं कि इस सांती इनको आत्मा को सांती दे और सक्ती दे इनके परिवारों